प्राचिंग काल में एक सेड़ जी के साथ पुत्र थे सातों की विवाहों हो चुके थे सबसे छोटे पुत्र की पत्नी श्रेष्ट चरित्र की विदुशी और सुशिल थी परन्तु उसके भाई नहीं था एक दिन बड़ी बहु ने घर लिपने को पिली मिट्टी लाने के लिए सबी बहु को साथ चलने को कहा तो सबी दलिया और खुर्पी लेकर मिट्टी खोदने गई तबी वहा एक सरप निकला जिससे बड़ी बहु खुर्पी से मारने लगी यह देखर छोटी बहु ने उसे रोकते हुए तुम यहां से जाना मत यह करकर वह सबके साथ मिट्टी लेकर घर चली गई और वहां कामकाज में फंसकर सरप से जो वादा किया था उसे भूल गई उसे दुसरे दिन वह बात याद आई तो सबको साथ लेकर वहां पहुची और सरप को उस्तान पर बेटा देखकर बोली सरप भाईया नमस्काब सरप ने कहा तु भाईया कहे चुकी है इसलिए तुझे छोड़ देता हूँ नई तो जूटी बात कहने के कारण तुझे आभी डस लेता वह बोली भाईया मुझसे भूल हो गई उसकी शम्मा मागती हूँ तब सब बोला अच्छा तु आज से मेरी बहन हुई और में तेरा भाई हुआ तुझे जो मागना हो माग ले वह बोली भाईया मेरा कोई नहीं अच्छा हुआ जो तु मेरा भाई बन गया कुछ दिन मेतित होने पर वह सर्प मनुष्य का रूप रखकर उसके घर आया और बोला कि मेरी बहन को भेज दो सब ने कहा कि इसके तो कोई भाई नहीं था तो वह बोला मैं दूर के रिष्टे में इसका भाई हूँ बच्पन में ही बाहर चला गया था उसके विश्वास दिलाने पर घर के लोगों ने छूटी को उसके साथ भीज दिया उसने मार्ग में बताया कि मैं वही सर्प हूँ इसलिए तू डर्ना नहीं और जहां चलने में कठिना ही हो वहां मेरी पूच पकड़ लेना उसने कहे अनुसर ही किया और इस प्रकार वहां उसके घर पोच गए वहां के धनायश्वर्य को देखकर वहां चकित हो गए एक दिन सर्प की माता माता ने उससे कहा मैं एक काम से बाहर जा रही हूँ तू अपने भाई को ठंडा दुद पिला देना उसे यह बात ध्यान न रही और उससे गर्म पिला दिया जिसमें उसका मुख बेतर हर जल गया एह देखकर सर्प की माता बहुत क्रोधित हुई परन्तु सर्प के समझाने परशानत हो गई तब सर्प ने कहा कि बहिन को अब उसके घर भेच देना चाहिए तब सर्प और उसके पिता ने लाना चाहिए सर्प ने यह वचन सुना तो सब वस्तुए सोने की लाकर दे दी यह देखकर बड़ी बहु ने कहा इनी ज़ाडने की ज़ाडूस भी सोने की हुनी चाहिए तब सर्प ने ज़ाडू भी सोने की लाकर रखी सर्प ने छोटी भोको हीरा मनियों का एक अदबुध हार दिया था उसकी प्रशन सा उस देश की रानी ने भी सुनी और वह राजा से बोली कि सेट की छोटी भौका हार यहां आना चाहिए राजा ने मंत्री को हुकम दिया कि उससे वह हार लेकर शिगर उपस्ति थो मंत्री ने सेट जी से जाकर कहा कि महारानी जी छोटी भौका हार मह पहनेगी वह उससे लेकर मुझे दे दो सेट जी ने डर के कारण छोटी भौका हार मंगा कर दे दिया छोटी भौको यह बात बहुत बुरी लगी उसने अपने सर्प भाई को याद किया और आने पर प्राथना कि भाईया रानी ने हार छीन लिया है तुम कुछ ऐसा करो कि जब वह हार उसके गल्ले में रहे तब तक के लिए सर्प बन जाए और जब वह मुझे लोटा दे तब भीरो और मनियों का हो जाए सर्प ने ठीक वैसा ही किया जैसे ही रानी ने हार पहना वैसे ही वह सर्प बन गया यह देखकर रानी चीक पड़ी और रोने लगी यह देखकर राजा ने सेट के पास खबर भेजी कि छोटी भोव को तुरंद भेजो सिट जी डर गए कि राजा ने जाने क्या करेगा वे स्वय छोटी भोव को साथ लेकर उपस्तित हुए राजा ने छोटी भोव से पूछा तुने क्या जादू किया है मैं तुझे दंड दूँगा छोटी भोव बोली राजन दुष्टता शमा किजिए यह हार ही ऐसा है कि मेरे गले में हिरो और मानियों का रहता है और दुसरे के गले में सर्ब बन जाता है यह सुनकर राजा ने वह सर्ब बना हार उसे देखर कहा आभी पेन कर दिखाओ छोटी भोव बोले जैसे ही उसे पेना वैसे ही हिरा मानियों का हो गया यह देखकर राजा को उसकी बात का विश्वास हो गया और उसने प्रसन्न होकर उसे बहुत सी मुद्राय भी पुरसकार में दी छोटी बहु अपने हार और इन सहित घर लोट गए उसके धन को देखकर बड़ी बहु ने इर्शा के कारण उसके पती को सिखाया कि छोटी बहु के पास कहीं से धन आया है यह सुनकर उसके पती ने अपनी पतने को बुला कर कहा ठीक ठीक पता कि यह धन तुझे कोन देता है तब वोह सर्प को याद करने लगी तब उसी समय सर्प ने प्रकट होकर कहा यदि मेरी धर्म बहन के आचरन पर संधिह प्रकट करेगा तो मैं उसे खालूंगा यह सुनकर छोटी भोकापती बहुत प्रसन्न हुआ और उसे उसने सर्प देवता का बड़ा सत्कार किया उसी दिन से नाक पंच्यमी का त्योभर मानाया जाता है और स्त्रिया सर्प को भाई मानकर उसकी पूजा करती है कि अजा झालूंग।